तो और भाई लोग क्या हाल है यार, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pharmacy के ENTRANCE exam की प्रिपरेशन के बारे में कि आप कैसे प्रिपेयर कर लो कम से कम टाइम में, आप कितना अच्छे से अच्छा प्रिपेयर कर लो जो आपकी रैंक में अच्छे से अच्छा बूस्ट आए, आपकी रैंक उतनी अच्छी से अच्छी है और अच्छी से अच्छी रैंक आने से आपको अच्छे से अच्छा कॉलेज मिले। तो एक सबसे बढ़िया चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि जो ENTRANCE exam के पेपर होते हैं उसकी जो तैयारी होती है, मतलब उसमें आप जितना ज़्यादा अगर आप पढ़ लेते हो उससे नहीं मतलब होता, आपने जितने पोर्शन का जितना ज़्यादा जितना अच्छा रिवीजन करा होता है वो चीज़ आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करेगी। तो मेक श्योर कि आप जो चीज़ें पढ़ रहे हो उस चीज़ का अच्छे से अच्छा रिवीजन कर लो ताकि पढ़ी हुई चीज़ें आपकी पेपर में ना गलत हों। और पेपर के टाइम पे जो चीज़ आपको नहीं समझ में आ रही है तो आप उसको स्किप करके कुछ ऐसा टॉपिक पढ़ लो कि जिससे क्वेश्चन आने के चांसेस भी हो और वो आपको अच्छे से अच्छा समझ में आ जाए और वो आपका बैक पोर्शन ना बने, अभी मतलब पढ़ने के बाद आपको उसे दोबारा पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े। तो जैसा कि अभी कम टाइम बचा है, 1-2 महीने का टाइम बचा है और जिस हिसाब से अभी कोरोना की कंडीशन है, मे भी हो सकता है आपकी डेट एक्सटेंड हो जाए। तो अभी आप अपनी तैयारी पे पूरा पूरा ध्यान लगाओ। जो लोग बोर्ड में अपने बोर्ड के हिसाब से अपने 12th अच्छे से अच्छी प्रिपेयर कर लो ताकि बोर्ड के बाद आपके पास जो 10, 15, 20 दिन का टाइम बचता है, अगर मे भी जैसे बहुत लोगों के CBSE board के जो पेपर हैं वो ENTRANCE exam की जो डेट कराई अनाउंस की गई है उस दिन पर उन लोग किसी का केमिस्ट्री का या मे बी किसी और चीज़ का पेपर पढ़ रहा है तो वो लोग बिल्कुल भी टेंशन ना ले, क्योंकि अगर ऐसा कुछ होता है तो डेट एक्सटेंड करी जाएगी एग्ज़ाम की, 100% एक्सटेंड करी जाएगी, क्योंकि एक ही दिन पे दो एग्ज़ाम्स नहीं कराए जा सकते। और जो ENTRANCE exam जो होता है वो बहुत ही बड़ी चीज़ होती है, तो उसके हिसाब से वो लोग देख कर उसकी डेट एक्सटेंड होगी, ज़रूर होगी। और फिर उसके अलावा अगर आपको जो तैयारी करनी है तो आप अच्छे से अच्छी तैयारी करो कम से कम टाइम में, मैक्सिमम अभी 1-2 महीने बचे हैं तो इनफ टाइम है। तो आप जो चीज़ें पढ़ रहे हो उन चीज़ों का रिवीजन, जो चीज़ें पढ़ चुके हो उसका रिवीजन करो, और जो अभी पढ़ रहे हो उसका, जैसे आज पढ़ रहे हो तो 2 दिन बाद रिवीजन करो, फिर उसका 3 दिन बाद फिर रिवीजन करो, ऐसे वो चीज़ें आपकी शॉर्ट लॉन्ग टर्म मेमोरी में जाएंगी और वो चीज़ें अच्छी हो जाएंगी। ENTRANCE exam में पढ़ने के लिए आपको सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ होती है वो होती है रिवीजन। अगर आप कोई भी टॉपिक अच्छे से करते हो, वो रिवीजन अगर उसका जितना अच्छा करोगे तो आपके पढ़ी हुई चीज़ें नहीं गलत होती हैं। तो मतलब ENTRANCE exam में होता क्या है कि आपको जो चीज़ें ध्यान रखनी होती है कि जो चीज़ क्वेश्चन नहीं आता वो तो आप सही कर ही नहीं सकते, बट जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं, जिस चीज़ को आपने टाइम दिया है, पढ़ी हुई चीज़ें आपकी गलत ना हो, ये आपको कोशिश ज़्यादा से ज़्यादा करनी है। और एक बहुत ही बड़ा डाउट क्लियर करता हूँ मैं कि बहुत लोग सोच रहे हैं कि नहीं देते एडमिशन, प्राइवेट कॉलेज में हो ही जाता है एडमिशन, तो ऐसे डर बिना ENTRANCE exam के कौन मतलब झंझट करे, फॉर्म भरे, 1300 का फॉर्म है, फॉर्म भर नहीं भरते हैं, ऐसे डायरेक्ट एडमिशन ले लेते हैं। तो मैं बोल रहा हूँ कि अगर आप 1300 बचाने के चक्कर में कोई बात नहीं, बट मेरी अगर ओपिनियन से मैं अगर आपको सजेस्ट करूँगा तो कि आप भर दो, आपकी तैयारी कैसी भी हो, अभी इनफ टाइम है, आप एक एक घंटे भी एक एक सब्जेक्ट को अभी से देते हो, सिंसियरली देते हो या बिना मन से पढ़ते हो, कुछ ना कुछ आप पढ़ते हो रोज़, तो आप कुछ ना कुछ आपकी मेमोरी में जाएगा और आप पेपर में कुछ ना कुछ क्वेश्चन सही करके आओगे।
तो अगर UPTU या कोई भी ENTRANCE exam है, इसमें अगर आप अपीयर करते हो, ENTRANCE exam में अपीयर करने के बाद आप जो प्राइवेट कॉलेज में वैसे आपको रोमिंग करनी पड़ेगी, रश करना पड़ेगा, हर कॉलेज में जाना पड़ेगा। बट अगर आप ENTRANCE exam में अपीयर करते हो, अगर आप ENTRANCE exam में नहीं अपीयर करोगे तो आपको हर कॉलेज में जाना पड़ेगा, वहाँ पता करना पड़ेगा। बट अगर आपने ENTRANCE exam में अपीयर कर लिया तो आप घर बैठे काउंसलिंग करा के अपने मनपसंद कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो आपकी रैंक के हिसाब से। तो ये फ़ायदा होता है कि अगर आप ENTRANCE exam में अपीयर कर लेते हो, भले आपकी तैयारी कैसी भी हो, अच्छी हो या अच्छी ना हो, तो अगर आप अपीयर कर लेते हो तो आपकी चॉइसेस बढ़ जाती हैं, आप अच्छे से अच्छा कॉलेज घर बैठ के ही ले सकते हो, ज़्यादा दौड़ना भागना नहीं पड़ेगा। अब वही बात करें, अगर आप ENTRANCE exam में अपीयर नहीं करते हो, आपने फॉर्म ही नहीं भरा, तो आपको कॉलेज में जाना पड़ेगा, हर एक कॉलेज में आपके जिस कॉलेज में एडमिशन लेना उस कॉलेज में जाना पड़ेगा, वहाँ पे जाके आपको एडमिशन के लिए बात करनी पड़ेगी।
फिर।
अगर आपकी परसेंटेज ठीक ठाक है तो आपको आसानी से एडमिशन मिल जाएगा, नहीं तो वरना वो लोग 2-3 बातें सुनाएंगे। एडमिशन तो प्राइवेट कॉलेज में हो ही जाता है, बट उतने ईजिली नहीं होगा, थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो उससे अच्छा है कि आप 1300 का फॉर्म भरो या आपकी कैटेगरी के हिसाब से जो भी एग्ज़ाम फ़ीस की है वो फॉर्म भरो और अपीयर करो, और जो हो सकता है वो करो पेपर में, बाकी सब अच्छा ही होगा।